आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। सबसे पहले मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री ने कहा कि नई शिक्षा नीति भारतीय मूल्यों के संवर्धन पर जोर देती है। प्रदेश में अब शिक्षकों को दूसरे वर्ष में ही वेतन की सौ प्रतिशत राशि मिलने लगेगी। केन्द्र ने आज तुअर और उड़द का उत्पादन और उपभोग करने वाले प्रमुख राज्यों के साथ स्टॉक की स्थिति की समीक्षा की और प्रदेश में संचालित सभी खेल अकादमी के खिलाड़ियों को सप्ताह में एक दिन भोजन में मिलेगा मोटा अनाज। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने आज नवनियुक्त शिक्षकों को नियुक्ति पत्र प्रदान करने के लिए आयोजित कार्यक्रम के लिए भेजे गए अपने वीडियो संदेश में कहा कि नई शिक्षा नीति भारतीय मूल्यों के संवर्धन पर जोर देती है। मध्यप्रदेश में व्यापक तौर पर शिक्षकों की भर्ती की गई है। इन्हीं प्रयासों का परिणाम है कि मध्यप्रदेश शिक्षा सर्वे में देश में सत्रहवें स्थान से छलांग लगाकर पांचवें स्थान पर आ गया है। प्रधानमंत्री ने कहा कि आजादी के अमृतकाल में देश में बड़े लक्ष्यों और नए संकल्पों को सामने रखकर कार्य किया जा रहा है। आज हर क्षेत्र में रोजगार के नए अवसर बनाए जा रहे हैं। अलग अलग क्षेत्रों में आज जिस तेज गति से अधोसंरचना निर्माण की रफ्तार है, उससे भी रोजगार की नई संभावनाएं बन रही हैं। श्री मोदी ने कहा कि इस साल के बजट में तीस स्किल INDIA इंटरनेशनल सेंटर खोलने का निर्णय लिया गया है। इनमें युवाओं को न्यू एज टेक्नोलॉजी द्वारा ट्रेनिंग दी जाएगी। प्रदेश में अब शिक्षकों को दूसरे वर्ष में ही वेतन की सौ प्रतिशत राशि प्राप्त होने लगेगी। इससे पहले प्रथम वर्ष सत्तर प्रतिशत राशि के बाद सौ प्रतिशत राशि प्राप्त करने के लिए लंबे समय का इंतजार करना होता था। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने आज नवनियुक्त शिक्षकों को नियुक्ति पत्र प्रदान करने के लिए आयोजित कार्यक्रम में कहा कि अब ये प्रक्रिया एक साल में पूरी हो जाएगी। इसके लिए शिक्षकों को चार वर्ष की प्रतीक्षा नहीं करनी होगी। मुख्यमंत्री ने शिक्षकों से कहा कि यदि आपको बच्चों में सकारात्मक दिशा में बदलना है तो पहले स्वयं को बदलना होगा। स्वयं के लिए गुरू बनने का संकल्प लेंगे तो बच्चों को बनाने, मध्यप्रदेश को बनाने और भारत को बनाने में सबसे बड़ा योगदान देंगे। मुख्यमंत्री ने विभिन्न जिलों में पदस्थ किए गए कुछ शिक्षकों को प्रतीक स्वरूप नियुक्ति बधाई पत्र सौंपे। राज्यपाल मंगूभाई पटेल और स्कूल शिक्षा राज्य मंत्री इंदर सिंह परमार इस कार्यक्रम से वर्चुअली जुड़े। वहीं जनजातीय कार्य मंत्री मीना सिंह ने प्रारंभिक संबोधन दिया। आकाशवाणी के लोकप्रिय कार्यक्रम प्रधानमंत्री की मन की बात पर आधारित विशेष श्रृंखला में आज की कड़ी का विषय है धूम्रपान के खिलाफ प्रधानमंत्री का देश को दिया गया संदेश। दुनिया की जानी मानी पत्रिका लिसन के एक आंकड़े के अनुसार भारत में धूम्रपान के कारण हर साल करीब दस लाख लोगों की जान जाती है। साल 2016-17 के global adult tobacco survey of India के मुताबिक देश में उनतीस फीसदी वयस्क तंबाकू का सेवन करते थे। जाहिर है कि ये एक सामाजिक बुराई है जिससे लोगों को दूर ही रहना चाहिए। प्रधानमंत्री मन की बात में हर बार सामाजिक मुद्दों को ही उठाते रहे हैं। इसी कड़ी में उनतीस सितंबर दो को प्रसारित मन की बात कार्यक्रम में उन्होंने धूम्रपान के खतरे की ओर देश का ध्यान दिलाया, जो आज भी बेहद प्रासंगिक है।
हमने आसपास देखा है कि अगर घर में पिता चेन स्मोकर होते हैं तो भी वो घर के बाकी लोगों को स्मोकिंग करने से रोकते हैं, टोकते हैं और चाहते हैं कि उनके बच्चों को सिगरेट की, बीड़ी की आदत न लगे। उनकी यही कोशिश होती है कि परिवार का कोई भी सदस्य धूम्रपान न करे, स्मोकिंग न करे। वो जानते हैं कि स्मोकिंग से, तंबाकू से शरीर को भारी नुकसान होता है। सिगरेट के खतरे को लेकर किसी प्रकार का भ्रम नहीं है।
मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि प्रदेश के इतिहास में महिला सशक्तिकरण के लिए चल रही सामाजिक क्रांति में सरकार को लाडली बहनों से अपार जनसमर्थन मिल रहा है। सभी के सहयोग से हम एक नया आत्मनिर्भर मध्यप्रदेश बनाएंगे। उन्होंने कहा कि लाडली लक्ष्मी, मुख्यमंत्री कन्या विवाह, संबल योजनाओं के बाद अब लाडली बहना योजना इस दिशा में मील का पत्थर साबित होगी। मुख्यमंत्री आज शाजापुर जिले के शुजालपुर में लाडली बहना महासम्मेलन को संबोधित कर रहे थे। मुख्यमंत्री ने एक सौ अठारह करोड़ अड़सठ लाख रुपए के विकास कार्यों का लोकार्पण और भूमि पूजन तथा विभिन्न योजनाओं के हितग्राहियों को हितलाभ का वितरण किया। शाजापुर जिला प्रशासन की शाजापुर जनदर्शन पुस्तिका का विमोचन भी किया गया। समाचारों में वक्त है ब्रेक का। ब्रेक के बाद समाचारों में आपका एक बार फिर स्वागत है। केंद्र ने आज तुअर और उड़द का उत्पादन और उपभोग करने वाले प्रमुख राज्यों के साथ इनके स्टॉक की समीक्षा की। पंजीकृत कंपनियों की संख्या और दिखाए गए स्टॉक की संख्या के बारे में राज्यों के साथ अलग अलग समीक्षा की गई। कुछ राज्यों में तुअर के स्टॉक की मात्रा उत्पादन और खपत की तुलना में कम पाई गई है। उपभोक्ता मामलों के विभाग के सचिव रोहित कुमार सिंह ने राज्यों को स्टॉक का सत्यापन करने और अघोषित स्टॉक पर कड़ी कार्रवाई करने के निर्देश दिए हैं। बैठक में मध्यप्रदेश सहित कई प्रदेश के वरिष्ठ अधिकारियों ने भाग लिया। बैठक के दौरान राज्यों ने सूचित किया कि वे निगरानी तेज कर रहे हैं। उन्होंने स्टॉक डिस्क्लोजर पोर्टल पर अनिवार्य पंजीकरण और स्टॉक का खुलासा सुनिश्चित रखने के लिए उनके द्वारा उठाए गए कदमों को साझा किया। खेल एवं युवा कल्याण मंत्री यशोधरा राजे सिंधिया ने अधिकारियों को निर्देशित किया है कि प्रदेश में संचालित सभी खेल अकादमी के खिलाड़ियों को सप्ताह में एक दिन मिलेट भोजन की व्यवस्था सुनिश्चित करें। उन्होंने कहा कि मिलेट फसलों को पोषण अनाज का दर्जा दिया गया है और खिलाड़ियों को पोषण से भरपूर खाना उनके खेल को निखारने में सहायक होगा। इन फसलों के अनाज में आयरन, कैल्शियम, फाइबर आदि से भरपूर होते हैं। गौरतलब है कि मध्यप्रदेश में खेल और युवा कल्याण विभाग द्वारा संचालित अलग अलग विधाओं की खेल अकादमियों में खिलाड़ियों को उनके खेल के हिसाब से डाइट दी गई है। न्यूट्रिशनिस्ट की देखरेख में खिलाड़ियों को भोजन दिया जाता है।
प्रदेश में वाटर स्पोर्ट्स अकादमी के लिए पहले चरण में एक से पन्द्रह मई के मध्य लगभग पच्चीस जिलों में टैलेंट सर्च किया जाएगा। टैलेंट सर्च से जिन जिलों से ज्यादा प्रतिभावान खिलाड़ियों का चयन होगा उस आधार पर वहां फीडर सेंटर खोलने पर विचार किया जाएगा। टैलेंट सर्च के दौरान आईक्यू टेस्ट, एज कैटेगरी के अनुसार फिजिकल टेस्ट भी किया जाएगा। अब कुछ समाचार संक्षेप में। केंद्रीय इस्पात और ग्रामीण राज्य मंत्री फग्गन सिंह कुलस्ते आज नगर परिषद जैतहरी के शपथ ग्रहण और जन आभार समारोह में शामिल हुए। गुना में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जयंती के अवसर पर चौदह अप्रैल से अठारह अप्रैल ग्राम सभाओं का आयोजन किया जाएगा। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान कल बड़वानी जिले के निवाली नगर पहुंचकर लाडली बहना सम्मेलन में भाग लेंगे। इस दौरान मुख्यमंत्री को आजीविका मिशन की दीदियों द्वारा तैयार की गई दो सौ ग्यारह फीट की राखी बांधी जाएगी। धार जिले में विभागीय समीक्षा बैठक में प्रभारी मंत्री डॉक्टर प्रभुराम चौधरी और औद्योगिक नीति निवेश मंत्री राजवर्धन सिंह दत्तीगांव शामिल हुए। नीमच जिले में प्रचार रथ द्वारा मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना और शासन की अन्य जनकल्याणकारी योजनाओं का प्रचार प्रसार किया जा रहा है। बैतूल में लाडली बहना योजना के डेढ़ लाख से ज्यादा पंजीयन हो गए हैं। जिले के ग्रामीण और शहरी क्षेत्र के बीस केन्द्रों पर पंजीयन किए जा रहे हैं। नर्मदापुरम में कमिश्नर श्रमण शुक्ला ने संभाग के तीनों जिलों में सुव्यवस्थित ढंग से रबी उपार्जन करने के निर्देश दिए हैं और मुरैना जिले में चंबल नदी में नहाने गए युवक पर मगरमच्छ ने हमला कर दिया। युवक को इलाज के लिए जिला अस्पताल धौलपुर में भर्ती कराया गया है। देश भर में पिछले चौबीस घंटों में कोविड के सात हजार आठ सौ से अधिक नए मरीज सामने आए हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा है कि इस दौरान कुल चार हजार से अधिक मरीज स्वस्थ हुए हैं। इस बुलेटिन में इतना ही। दीजिए इजाजत। नमस्कार।